हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम प्रीव्यू करने वाले हैं आरसीबी वर्सेस एमआई का जो मैच होने वाला है साढ़े तीन बजे dy Patil sports academy पर नवी मुंबई में। आप जानते हैं गाइस, लीग स्टेजेस पे आज जो चार टीम खेलेंगी ये लास्ट है, उसके बाद चौबीस तारीख को एलिमिनेटर होगा और फिर उसके नेक्स्ट डे यहाँ पर फाइनल मैच होने वाला है डब्ल्यूपीएल का। इस वीडियो में गाइस मैं आपको क्विकली बता दूंगा आज के मैच में कौन से इंपॉर्टेंट पिक्स आपके लिए रहेंगे, कौन से नहीं रहेंगे। पहले गाइस एक बार प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की तरफ देख लेते हैं। तो आरसीबी की तरफ से आप देखो यहाँ से ये इनका प्लेइंग इलेवन था लास्ट मैच के अंदर, यहाँ से एमआई का ये प्लेइंग इलेवन था लास्ट मैच जो कल रात में उन्होंने खेला था उसके अंदर। जैसा मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर बता चुका हूँ, जो कल मुंबई का हाल हुआ था वो आज फिर से हो सकता है। बात करेंगे इसको चेंजेस की, जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ से आप आरसीबी ज़रूर कर सकती है चेंजेस। यहाँ से गाइस डैन को कोई मैच नहीं मिला यार, लेजेंडरी प्लेयर है डैन वैन, कोई मैच नहीं मिला इनको। एरन बर्न्स को एक मैच ज़रूर मिला था। बाकी यहाँ से प्रीति बोस को मिला। प्रीति बोस तो गाइस यहाँ पर अभी हैं प्लेइंग इलेवन में, कल थी प्लेइंग इलेवन में। तो मुझे वही लग रहा है कि यहाँ से कोई एरिन बर्न्स आ सकती है टीम में, या तो डैन को तो मैच मिला ही नहीं है तो अब क्या ही देंगे। बाकी और कोई मुझे शाना पवार आ सकती है टीम में, और कोई चेंजेस लग नहीं रहा है आरसीबी अफोर्ड करेगी आज के मैच में। बाकी फियरलेस क्रिकेट खेलेगी आरसीबी आज और मुंबई को अच्छी खासी मात दे सकती है। बात करेंगे गाइस मुंबई की तरफ से, तो इनको ज़रूर चेंजेस करने चाहिए थे भाई अपनी उसमें। यहाँ पे हुमायरा काजी आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट रही नहीं है, जेंटिमनी कलीटा इतनी इंपॉर्टेंट आपके लिए रही नहीं है, हैदर ग्राम को इन्होंने एक भी मैच नहीं दिया, क्लोट्रायन को इन्होंने एक भी मैच नहीं दिया। क्लोट्रायन भाई बंदी मैच विनर है, ऑलराउंडर है, कमाल की बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंसिस्टेंट बैटर है, इनको कोई मैच नहीं मिला। अच्छा क्या होता है, कल हरमनप्रीत कौर ने खुद कहा कि ओवर कॉन्फिडेंस, मतलब पहले मैच के पहले उन्होंने क्या कहा था कि हम जो बैटिंग से लास्ट मैच हमारे साथ हुआ था, क्योंकि उसके पहले भी वो कोलैप्स हुए थे, तो उन्होंने कहा कि जो हमारे साथ लास्ट मैच हुआ था वो आ, हम इम्प्रूव करेंगे और आज हम बैटिंग से बहुत अच्छा करेंगे। लेकिन आ, दिल्ली हावी पड़ गई। मुझे पता था यार मैग लेनिंग भाई कैप्टन हावी पड़ेगी, इसलिए आप मेरी टीम भी देख लो, मैंने दिल्ली फेवर टीम बनाई हुई थी। मेरी टीम में ना हेली मैथ्यूज़ थी ना कोई था, तो मैंने दिल्ली फेवर टीम बनाई थी, विन किया, चार सौ साठ पॉइंट स्कोर किए कल। और यहाँ पर मैच के बाद उन्होंने कहा हरमनप्रीत कौर ने कि यहाँ पर जो है, जस्ट अ सेकेंड गाइस, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में गाइस हरमनप्रीत कौर ने बोला कि शायद उस ओवर कॉन्फिडेंस में हम नहीं रहेंगे अब, because जाहिर सी बात है, अब देखो गलती उनकी भी नहीं है। टीम अगर बैक टू बैक पाँच मैच जीत जाए और सिर्फ टॉप ऑर्डर के परफॉर्मेंस से, यानी बैटिंग में, बॉलर्स तो उनके सभी अच्छा कर रहे थे लगभग, अगर बैटिंग से चार पाँच प्लेयर के दम पे अगर टीम बार बार जीत रही है, पाँच मैच लगातार जीत गई है, तो जाहिर सी बात है कि थोड़ा सा कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस आना स्वाभाविक है। तो वही हुआ। और अगर अपन उसको उस तरीके से भी देखें तो सही बात है, अगर चार ही चार प्लेयर हर मैच में परफॉर्मेंस करेंगे तो बाकी के प्लेयर्स को बैटिंग करने का मौका कब मिलेगा, उनको चेक करने का मौका कब मिलेगा। तो वही हुआ, दो मैच में चेक हो गए, वो बिल्कुल भी नहीं चल सकते हैं। पहले मैच में तो इसी वोंग ने इकतीस रन बना दिए थे, बत्तीस रन बॉलर है इसी वोंग, जबकि उन्होंने इकतीस बत्तीस रन बना दिए थे, अदरवाइज़ 97 पे मुंबई कोलैप्स हो जाती सेकंड लास्ट मैच में। और कल भी आपने देखा होगा कुछ खास रनिंग ये जो है स्कोरिंग कर नहीं पाए। और उसके बाद हरमनप्रीत कौर ने ये बोला कि बॉलिंग से हम थोड़ा सा शॉर्ट रहे, तो भाई बॉलिंग से तो मुझे नहीं लग रहा शॉर्ट रहे, आप रन से ही शॉर्ट रहे। 140 से 160 तो आप देते कम से कम। चलिए गाइस बात करते हैं यहाँ से हेड टू हेड स्पेशल्स की। तो अभी जो एक मैच आपस में खेला है आरसीबी और एमआई ने, उसमें देखो आरसीबी कोलैप्स हुआ था पूरी तरीके से। ऋचा घोष ने 28 किया था, स्पेशल परफॉर्मेंस मतलब जो टॉप परफॉर्मर्स थे। स्मृति मंधाना ने 23 किया था, प्रीति बोस का एक विकेट था। एमआई की तरफ से हेली मैथ्यूज़ के 77 रन थे, तीन विकेट थे। साइका इशक के दो विकेट थे। साइका इशक मुंबई के वेन्यू पे भाई इंपॉर्टेंट ही होती हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। नेटालिया सीवर के यहाँ पर पचपन रन थे हेड टू हेड स्पेशल में। ये गई स्पेशल इसलिए आपको बता दिया कि आपको बताओ किस प्लेयर ने स्पेशल परफॉर्मेंस दिया था। बात करें वेन्यू परफॉर्मेंस की टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, तो क्विक लुक में ये देख लो आप, ये समझ लो, अपने दिमाग में उतार लो, क्योंकि प्रिडिक्शन भी स्टेट बेस्ड ही होते हैं। हवा में जो करते हैं भाई वो फिर है ना मैच के बाद रोते हैं, आपको पता है टीम देने के बाद कि मैंने तीस चालीस लाख लगा दिया और ये कर दिया वो कर दिया। यहाँ से गाइस आप देखो प्लेयर मैं बता दूंगा कुछ, लेकिन आपका वेन्यू स्टेट देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। सोफी डिवाइन इस वेन्यू के ऊपर पहले बॉलिंग से बात करेंगे, दो मैच के अंदर दो विकेट है। श्रेयंका पाटिल के दो मैच के अंदर एक विकेट है। साइका इशक का चार मैच में सात विकेट है। रेणुका सिंह का चार मैच में कोई विकेट नहीं है। हार्ड टाइम स्ट्रगल कर रही है रेणुका सिंह डब्ल्यू पी एल के अंदर भी और इस वेन्यू के ऊपर भी किया हुआ है। प्रीति बोस एक मैच में एक विकेट है। पूजा वस्त्राकर तीन मैच में सिर्फ एक विकेट है। नटेलिया सीवर चार मैच में तीन विकेट है इस वेन्यू पे। शूटर का चार मैच में दो विकेट है। जिंटी मनी कलीटा के चार मैच में कोई विकेट नहीं है, क्योंकि बॉलिंग भी इतनी नहीं मिली होगी मेरे हिसाब से, एक एक दो दो ओवर मिले होंगे। इसी वोंग के चार मैच में पाँच विकेट है। हैदर राम का एक मैच के अंदर तीन विकेट है इस वेन्यू के ऊपर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, दिसंबर में आई थी, एक ही मैच मिला था इनको, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस india का जो मैच हो रहे थे T twenty series. Hayley Matthews चार मैच के अंदर पाँच विकेट है इस वेन्यू के ऊपर। एलिसे पेरी चार मैच के अंदर पाँच विकेट है इस वेन्यू के ऊपर। शोभना आशा के दो मैच में चार विकेट है, अच्छा किया इन्होंने और लास्ट मैच मैंने इसी वजह से उनको लिया था, लेकिन उस दिन श्रेयंका अच्छा कर गई थी। एम एल ए ने चार मैच में चार विकेट निकाले हुए इस वेन्यू के ऊपर। अमनजोत कौर चार मैच में कोई विकेट नहीं है, क्योंकि बॉलिंग ही हार्डली की होगी उन्होंने, है ना, तो विकेट्स की गुंजाइश उनसे कर नहीं सकते इसमें। बैटिंग की बात करें, इनिंग्स में बात करेंगे ना, चार मैच जो लिखा है यानी चार पारी, चार बार आई हैं फील्ड पर। यास्तिका भाटिया चार मैच में पचास रन है, चालीस हाईएस्ट है। बाकी आप समझ सकते हो कि यहाँ पर जो तीन मैच थे उसमें सिर्फ दस ही रन इन्होंने बनाए हुए हैं। सोफी डिवाइन इक्कीस किया, चौदह किया इस वेन्यू के ऊपर। स्मृति मंधाना ने सिर्फ एक मैच इसमें इस वेन्यू के ऊपर सेवेंटी नाइन किया था, अदरवाइज चार मैच में सिर्फ छत्तीस रन है इस वेन्यू के ऊपर, सिर्फ छत्तीस रन।
ऋचा घोष छत्तीस किया है, सैंतीस किया है और उसके अलावा मतलब छत्तीस और सैंतीस ऋचा घोष का हाईएस्ट स्कोर है इस वेन्यू के ऊपर। उसके अलावा दो मैच के अंदर संतावन रन है, तो ठीक है, ऋचा घोष का परफॉर्मेंस ठीक है, तीस पैंतीस रन दे रही है, अच्छी बात है। पूजा वस्त्राकर तीन मैच में इकतालीस रन है। नटेलिया सीवर चार मैच में इक्यावन रन है इस वेन्यू के ऊपर, ध्यान रखना इस वेन्यू पर स्ट्रगल किया है। कनी लेकिन अभी एक चीज़ बताऊंगा, कनिका आहूजा एक मैच में छियालीस रन है, इसी वोंग तीन मैच में इकसठ रन है, इकतीस इनका हाईएस्ट है। हैदर नाइट चौबीस और ग्यारह किया इस वेन्यू पर स्ट्रगल किया हुआ है। हेली मैथ्यूज चार मैच में एक सौ उन्नीस रन है, सैंतालीस हेली मैथ्यूज का हाईएस्ट है इस वेन्यू के ऊपर आज वाले। हरमनप्रीत कौर छः मैच के अंदर एक सौ छियासठ रन है, इक्कीस किया और पैंसठ जो है इनका हाईएस्ट इस वेन्यू के ऊपर है। एलिसे पेरी इस मैच पे इस वेन्यू के ऊपर दो बार बैटिंग की है, दस रन किया और सिक्सटी सेवन किया हुआ है। एमिली कर तीन मैच में छप्पन रन है, पैंतालीस एमिली कर का हाईएस्ट है, यानी आप समझ सकते हो बाकी के जो दो मैच थे उसमें सिर्फ ग्यारह रन ही किए थे। अमनजोत कौर दो मैच के अंदर उन्नीस और पाँच की पारी यहाँ पर खेली हुई है। यहाँ से मैंने आपको कहा था बाद में बताऊंगा। नेटेलिया सीवर मैच विनर है, एक ऐसी प्लेयर है, अगर इनकी कल तो इतनी अच्छा नहीं था इनका, मेरे हिसाब से डक पे ही आउट हुई थी, लेकिन आ, ऐसे मैचेस में यहाँ पर क्या होता है कि अगर इनकी टीम भी कोलैप्स कर रही है ना पूरी, तो हो सकता है नेटेलिया सीवर आपको वहाँ पर चालीस पचास की पारी खेलती हुई दिखें, मतलब टिकेंगी, टिक के खेलेंगी। तो इन पे इतना तो ट्रस्ट है मुझे नेटेलिया सीवर पे। बाकी गाइस अब कुछ प्लेयर्स की बारी आई जो आपको मैं बता देता हूँ आपको करना क्या है। चलिए टीम क्रिएशन के ऊपर चलते हैं। तो ये गाइस माई मास्टर इलेवन का एप्लीकेशन है, इसकी लिंक भी आपको कमेंट सेक्शन में मैं दे दूंगा, डाउनलोड कर लेना। सोने की चिड़िया है भाई ये हमारे बंदों के लिए, यहाँ पर खूब सारा विन कर रहे हैं। सबसे अच्छी बात क्या है, यहाँ पर भाई ग्रैंड लीग में दस सॉरी पंद्रह हज़ार लोग खेलते हैं और विनिंग्स देख लो किस तरीके की हैं। तो मेरे बंदे तो भाई डेली यहाँ पर ग्रैंड लीग में यहाँ पे ऑलमोस्ट पाँच गुना विनिंग्स है उनकी डेली की, जो मैं अपने टेलीग्राम पर शेयर भी करता हूँ, तो आप देख भी सकते हो। गिव अवे भी है, स्मॉल लीग के लिए बहुत अच्छा एप्लीकेशन है क्योंकि हर कॉन्टेस्ट के सामने आप देख सकते हो पाँच परसेंट बोनस यूज़ होता है। प्लस ग्रैंड लीग भाई जिनको बीस पचास हज़ार एक लाख रुपए अगर ग्रैंड लीग से जीतना है उनके लिए माई मास्टर इलेवन बहुत ही बेस्ट बेहतरीन एप्लीकेशन है। सबसे अच्छी बात क्या है, आप ड्रीम इलेवन में कहाँ भाई पच्चीस लाख लोगों में खेल रहे हो, अभी इसमें एक करोड़ वाली लीग में पचास लाख लोगों में खेल रहे हो, पंद्रह लाख लोगों में खेल रहे हो, आप खेलिए माई मास्टर इलेवन के ऊपर जहाँ पर आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। बताता हूँ आज के मैच के बारे में। तो यहाँ पर आप देखो, जस्ट अ सेकेंड, मेरा इंटरनेट तो सुबह से ही आज स्लो चल रहा है। यहाँ पर गाइस अभी आप देखो, सबसे पहले एक स्मॉल लीग की बात कर लेते हैं। तो यहाँ से ऋचा घोष को हर कोई लेगा, यास्तिका भी अच्छी ऑप्शन है भाई, नो डाउट। यहाँ से सोफी डिवाइन, क्योंकि देखो बेनिफिट आपको बता देता हूँ कि अगर आरसीबी अच्छा करेगी तो ऋचा घोष की बैटिंग ही नहीं आएगी, अगर टॉप ऑर्डर आरसीबी का अच्छा करेगा तो, है ना। इन that case आपके लिए यास्तिका ही अच्छी ऑप्शन होगी, मुंबई के लिए ओपन करती है। अभी के लिए ऋचा घोष को रख रहा हूँ टीम में, सोफी डिवाइन इंपॉर्टेंट क्योंकि बॉलिंग करा देती है। यहाँ से गाइस मेरी टीम में और यहाँ से हरमनप्रीत कौर रहेंगी और हैदर नाइट को रख सकते हो, बैटिंग बॉलिंग दोनों सपोर्ट रहेगा। यहाँ से guys Ellyse Perry important, Natalie Sciver important, Hayley Matthews को रख सकते हो, बाकी यहाँ से अभी कौन लग रहा है, एमेलिया कर, वेन्यू स्टैट तो इतना अच्छा है नहीं यहाँ से, क्योंकि शोभना आशा भी है आपके पास, ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना इनको। श्रियंका पाटिल भी ऑलराउंडर सेक्शन में है। हर एप्लीकेशन पे अलग अलग जगह होंगे प्लेयर्स, कोई दिक्कत नहीं है उसकी, आप अपने हिसाब से ले सकते हो। शूटर इंपॉर्टेंट है, साइका इशाक इंपॉर्टेंट है। यहाँ से गाइस एक प्लेयर और है इसी वोंग, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी और कोई मुझे नहीं लग रहा है खेलेगा। प्रीति बोस को ले सकते हो, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कोई भी स्मॉल लीग में रिस्क लेगा, क्योंकि ऑलराउंडर तो चार सबको ही चाहिए अदर प्लेटफॉर्म्स पर, है ना। तो वहाँ से कोई ज़रूरत है नहीं लेने की, क्योंकि कोई भी नहीं लेगा। तो ये एक टीम हो सकती है। इसमें आप सोच रहे हो स्मृति मंधाना की कमी है, तो अगर आप स्मृति मंधाना को लेते हो तो हैदर नाइट की जगह ले सकते हो, क्योंकि उनका रिकॉर्ड इतना अच्छा है नहीं बैटिंग से। लेकिन अगर जैसे आपने देखा था पहले ही मैच में जब आरसीबी कोई विकेट नहीं ले पा रहा था, पूरा उनका यूनिट विकेट नहीं ले पा रही थी, तो हैदर नाइट ने आके दो विकेट निकाल दिए थे। प्लस उसी के बाद उन्होंने जाके इकतीस बत्तीस रन की बैटिंग भी की थी। तो ये एक बात है कि भाई स्मृति मंधाना को लो, अगर दस रन बारह रन करके आउट हो गई बंदी तो यहाँ से एक वैल्यूएबल प्लेयर आपके लिए मिस हो जाएगा, इसलिए हैदर नाइट को लेके चलो तो समझदारी रहेगी मेरे हिसाब से, तो है ना। बाकी यार आप देखो स्मृति मंधाना ने छः मैच खेल लिए, छः मैच में बीस तीस रन, तीस रन भी नहीं बनाए होंगे, पैंतीस रन एक मैच में बनाया था, उसके अलावा कोई चीज़ उन्होंने नहीं किया। तो अब एक मैच में अगर प्लेयर कर जाए तो वहाँ से यार क्या ही कहना उस प्लेयर का फिर, है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखिए। बाकी बात करें कैप्टन वाइस कैप्टनसी की, तो देखो वो बहुत ट्रिकी होता है, आ, वो लाइनअप के बाद ही अच्छा लगता है बताना, तो मैं आपको तभी बताऊंगा स्मॉल लीग के लिए। बाकी देखो यहाँ पर चलते हैं प्लेइंग इलेवन की तरफ, तो आपको मैं ग्रैंड लीग के प्लेयर्स बता देता हूँ, ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन बना बता देता हूँ, sorry <coughs> just a second guys. देखो ग्रैंड लीग में आपको टीम्स किस तरीके से बनानी है, कॉम्बिनेशन से बनानी है। पहली टीम जो बॉलिंग कर रही है उसके किसी एक बॉलर को कैप्टन करना है, उसी टीम जो चेस करेगी उसी टीम के बैटर को आपको वाइस कैप्टन करना है जिस पे आपको ट्रस्ट हो। कल की आप देख लो मरीजाना कप एलिसे कैप्सी ने अच्छा किया आके, हम मेरी टॉप टीम में यार एलिसे कैप्सी नहीं थी, अदरवाइज ग्रैंड लीग में आराम से मेरी उसी टाइम कितनी चार हज़ार सात सौ कुछ विनिंग्स आ रही थी, मैंने ग्रैंड लीग जीत रहा था मैं, लेकिन नहीं जीत पाया बाद में। हाँ वही बारह तेरह सौ ही रिटर्न आया स्मॉल लीग का, तो वहीं से मिस हो गई। आपको एकदम बैलेंस टीम बनानी है और बहुत सिंपल रखना है ना, कोई कॉम्प्लेक्स नहीं करना अपनी टीम्स को। पहली जो टीम बॉलिंग करे उसकी किसी एक बॉलर को जिसको आपको लग रहा है कि ये एक से ज़्यादा बंदी विकेट ले जाएगी, एक से ज़्यादा विकेट ले जाएगी, उसको आपको कैप्टन करना है। बैटर उसी टीम का चेस करते टाइम उसको आपको वाइस कैप्टन करना है, क्योंकि अभी तक बहुत ही कम ऐसे मैचेस हुए दोनों ही पारी में जहाँ पर भर भर के विकेट गिरे हों, है ना। सही कह रहा हूँ कि नहीं कह रहा हूँ? अगर टारगेट कम हो तो आप देखो हर मैच भाई डीसी ने अभी दो मैच किस तरीके से चेस किए हैं, सात सात दस दस ओवर के अंदर चेस कर दिए हैं। एमआई भी उस दिन आई थी, बढ़िया चेस कर दिया था।
इनफैक्ट आरसीबी ने 189 कुछ का टारगेट चेस कर दिया था उस दिन एक विकेट के नुकसान पर। तो भाई यही यही पैटर्न चला आ रहा है, यही पैटर्न को आप फॉलो करो। बस थोड़ा सा ध्यान लगा लेना पिच के ऊपर कि पहले बॉलिंग कौन कर रहा है, उसी की टीम की आपको एक बॉलर को कैप्टन करना है और चेजिंग वाली टीम की बैटर को आपको वाइस कैप्टन करना है जिस पे आपको ट्रस्ट हो। ऐसे ही तीन से चार कॉम्बिनेशंस बनाएं और काफ़ी अच्छा करें। कुछ ट्रम्प पिक्स आज के मैच में कौन हो सकते हैं ये मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर बताऊँ, क्योंकि बहुत सी चीज़ें ऐसी है जो मैं लाइनअप आने के बाद ही श्योर करता हूँ। तो आपको टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना है। बाकी गाइस इस वीडियो के नीचे आपको टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी और माई मास्टर इलेवन एप्लीकेशन की लिंक मिल जाएगी, तो दोनों को ही ज्वाइन करें, खेलें और खूब अच्छा खासा विन करें। Thank you for watching the video.